है। आज समय वो आ गया है जब आज हम लोगों को अपने बारे में नहीं, अपने आने वाली संतति के बारे में सोचना पड़ेगा। सबको एक होना पड़ेगा। हम किसी का विरोध नहीं करते हैं, लेकिन कोई हमारा विरोध करेगा तो।
नमस्कार दोस्तों, India Strikes channel पर आपका स्वागत है। ये जो स्पीच आपने सुनी वो भारत में नहीं बल्कि आज Canada में कही गई है और उसको कहने वाले हैं हिंदू सभा मंदिर के पुजारी खुद, जो कि Ontario में स्थित है। अब आप सोचेंगे कि ऐसा क्या हो गया कि उनको ऐसे लोगों को इकट्ठा करके ये कहने की जरूरत पड़ी, तो उसके पीछे की वजह यह है कि पिछले 24 घंटों में वही हुआ जिसके बारे में हम पिछले काफी लंबे समय से बात कर रहे हैं। Ontario में स्थित एक हिंदू सभा नामक मंदिर में कई सारे हिंदू दिवाली के अवसर पर इकट्ठा होकर दर्शन करने के लिए गए थे। ये जैसे भारत में एक आम बात है, उसी तरह से दुनिया के सभी देशों में जहां जहां भी हिंदू हैं उन सभी देशों में ये एक बहुत ही आम बात है। लेकिन Canada के इस हिंदू सभा मंदिर में जब हिंदू इकट्ठा हुए तो ब्राउन कैनेडियन उग्रवादियों ने, जिनको खालिस्तानी के नाम से जाना जाता है, उन्होंने हिंदुओं के ऊपर अनप्रोवोक्ड अटैक कर दिया। जी हां, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ब्राउन कैनेडियन रेडिकल्स ने, ब्राउन कैनेडियन उग्रवादियों ने हिंदुओं के ऊपर, जो कि हिंदू सभा मंदिर में Ontario में पूजा करने गए थे, दर्शन करने गए थे दिवाली के अवसर पर, उनके ऊपर किसी भी प्रकार के प्रोवोकेशन के बिना हमला कर दिया, जिसमें बच्चे और महिलाएं भी शामिल थी। अब ये फिर से रिमाइंड करवाने की जरूरत नहीं लगती कि इन ब्राउन कैनेडियन रेडिकल्स और आतंकवादियों को ट्रूडो, जगमीत और पोलिवियर जैसे कैनेडियन पॉलिटिशियंस और CIA और अमेरिकन डीप स्टेट जैसी संस्थाओं से सपोर्ट हासिल है। जैसे ही उन उग्रवादियों ने हिंदुओं के ऊपर हमला किया तो हिंदुओं ने भी उनका प्रतिकार किया, लेकिन जैसे कि हमने बताया कि उस भीड़ में बच्चे और महिलाएं भी शामिल थी, तो हिंदू थोड़े पीछे हुए और कुछ पुलिस वालों ने भी इसको रोकने की कोशिश की। अब ये जो घटना है वो सिर्फ एक ही जगह पर नहीं हुई, बल्कि Surrey और Peel के क्षेत्र में भी ऐसी घटनाएं हुई है। जब Peel में ऐसी घटना हुई तो Peel पुलिस को हिंदुओं ने अपनी रक्षा के लिए वहां पर बुलाया, लेकिन अफसोस की बात यह रही कि उन्हीं Peel पुलिस के ऑफिसरों में से दो ऑफिसरों ने कुछ हिंदुओं के ऊपर बैटन और पंचिस से हमला कर दिया। जी हां, इन ब्राउन कनेडियन उग्रवादियों और आतंकवादियों को बचाने के लिए उनका पक्ष लेते हुए Peel पुलिस के नपुंसक ऑफिसरों ने कुछ हिंदू श्रद्धालुओं के ऊपर, जो कि वहां पर त्योहार मना रहे थे शांति से अपना, उनके ऊपर हमला कर दिया और उनके साथ मारपीट भी की। अब वो जो दो पर्टिकुलर पुलिस ऑफिसर्स थे, ये है उनके चेहरे, ये है वो दो नपुंसक ऑफिसर्स Peel पुलिस के, जिन्होंने निहत्थे शांति से अपना त्योहार मनाते हुए हिंदुओं के ऊपर हमला किया।
इसके अलावा Surrey में भी भारतीय और जो ब्राउन कनेडियन उग्रवादी है कि खालिस्तानी है, वो दोनों गुट आमने सामने आ गए और Surrey पुलिस ने उन दो गुटों को अलग अलग रखा। इसमें देखने वाली बात यह रही कि जब भारतीयों ने उन उग्रवादियों के टट्टी कलर के झंडे को पैरों तले रौंदा, तब Surrey पुलिस के ऑफिसर्स ने उन झंडों को भारतीयों से ले लिया और ऐसा ना करने की भारतीयों को सलाह दी। अगर आप हमारे साथ एक्स और व्हाट्सएप के माध्यम से जुड़े हैं तो आपने कई बार इन ब्राउन कैनेडियन उग्रवादियों को भारत के झंडे के साथ बेअदबी करते हुए वीडियोस देखे होंगे। उस समय वहां पर कैनेडियन पुलिस भी उपस्थित होती है, लेकिन उन ट्रूडो और जगमीत की नाजायज औलादों को ऐसा करने से वे रोकते नहीं है, जबकि Surrey पुलिस ने आज भारतीयों को टट्टी कलर के झंडे को रौंदने से अटकाया और उनसे वो टट्टी कलर का झंडा छीन लिया। तो इस प्रकार से Canada में पिछले 24 घंटों में अलग अलग जगहों पर एक साथ इन ब्राउन कनेडियन उग्रवादियों ने भारतीयों पर हमला किया, जिसकी भविष्यवाणी हम काफी लंबे समय से करते आ रहे हैं। हमले के बाद वहां की जो लूली लंगड़ी पुलिस है, उन्होंने उन उग्रवादियों का पक्ष लेते हुए इंडियन कनेडियंस के साथ कहीं पर मारपीट की तो कहीं पर टट्टी कलर के उन उग्रवादियों के झंडे को संरक्षण दिया। कैनेडियन पुलिस और प्रशासन के इस बायस्ड रुख के चलते आखिरकार हिंदू सभा मंदिर के पुजारी ने लोगों को एक होने की अपील की है, जो हम कब से कहते आ रहे हैं। अब पिछले 24 घंटों में सिर्फ Canada में ही नहीं बल्कि यूके में भी इन उग्रवादियों ने गंद मचाया है। जी हां, सिर्फ Canada में नहीं बल्कि यूके में भी इन उग्रवादियों ने गंद मचाया है, जहां पर ब्रिटिश टेररिस्ट परमजीत सिंह पम्मा, जो कि एनआईए का मोस्ट वांटेड आतंकी है, उसने अपने दूसरे गुर्गों के साथ मिलकर London में स्थित इंडियन हाई कमीशन की ऑफिस के बाहर धमकी देने वाले प्रदर्शन किए, जिस तरह के वे लोग कई बार करते आ रहे हैं। London पुलिस इस बार वहां पर उपस्थित थी, लेकिन फिर भी उन लोगों ने कुछ नहीं किया। वहां पर भी भारत के झंडे के साथ भी बेअदबी की गई और साथ ही में नरेंद्र मोदी जी की छवि को भी उल्टा लटकाया गया। साथ ही में इंदिरा गांधी का जो असैसिनेशन हुआ था उसकी भी तस्वीरें वहां पर लगी हुई थी, लेकिन London की जो नपुंसक हुई पुलिस है उन्होंने कोई भी एक्शन नहीं लिया, ना ही इनको रोकने की कोशिश की, ना ही इनको वहां से, जो कि इंडियन हाई कमीशन ऑफिस के ठीक दरवाजे पर खड़े थे, वहां से दूर करने की भी कोई कोशिश की। इस समय अगर ऋषि सुनक की सरकार होती या फिर सुएला ब्रेवरमैन कहीं पर सरकार में भी होती तो इस प्रकार का दुस्साहस ठीक इंडियन हाई कमीशन के बाहर ये ब्राउन ब्रिटिश उग्रवादी, ब्रिटिश आतंकी पम्मा की लीडरशिप में नहीं कर पाते।
उनको इंडियन हाई कमीशन की ऑफिस से दूर रखा जाता। लेकिन Kier Starmer की सरकार में ये धीरे धीरे करके आम बात हो जाएगी। लिख के रखिए, ये हम जब स्टार्मर जीता था तब से कह रहे हैं, लेकिन भारतीय उस समय कुछ अलग मूड में थे क्योंकि स्टार्मर ने ऐसे खोखले स्टेटमेंट दिए थे जिससे भारतीय उन्मादित हो रखे थे। इसके बावजूद हम फिर से एक बार सभी भारतीयों से जो कि यूके में रहते हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करते हैं कि जाग जाइए, इस प्रकार की घटनाएं बढ़ने वाली हैं। जिस तरह से Canada में धीरे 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 करके ये चीजें बढ़ती जा रही हैं, उसी तरह से यूके में भी बढ़ेंगी और यूएसए में भी अलग अलग जगहों पर इस प्रकार की घटनाएं देखने को आने वाले समय में मिल सकती हैं। तो दोस्तों, ये है ब्राउन कैनेडियन उग्रवादी और ब्रिटिश उग्रवादी और आतंकियों से जुड़े घटनाक्रम जो पिछले 24 घंटों में दो अलग अलग देशों में हुए, जहां पर एक जगह पर हिंदुओं को डायरेक्टली अटैक किया गया, टारगेट किया गया, तो दूसरी जगह भारत को टारगेट किया गया। अब वैसे देखने जाएं तो दोनों एक ही चीज है, तो ऑल इन ऑल दोनों ही कंट्रीज में भारत को और हिंदुओं को टारगेट बनाया गया इन उग्रवादी मानसिकता वाले लोगों के द्वारा, जिसको कैनेडियन गवर्नमेंट ने और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपने वहां पर पाल रखा है और फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन के नाम पर अपने वहां पर इस प्रकार का गंद मचाने की परमिशन दे रहे हैं। इसी के चलते हम फिर से वहां रहने वाले सभी हिंदुओं से, जिसमें सिख, जैन, बुद्धिस्ट भी आ जाते हैं, उन सभी को सचेत रहने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं और साथ ही में अपने नेटवर्क को और यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो भी हो सके वो करने की सलाह भी देते हैं। याद रखिए, बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो नेक रहेंगे और ऐसी परिस्थितियों से अच्छे से सामना भी कर पाएंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमारे साथ कमेंट में जरूर साझा करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, QR scan करके फाइनेंशियल सपोर्ट भी प्रोवाइड करें ताकि इस प्रकार की अपडेट्स और analysis आप लोगों के साथ हम शेयर करते रहें। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव।